नीचे गिर रहा हो, तो वैसे केसेस में डिसेंडिंग ट्रायंगल पैटर्न का breakout, inverted head and shoulder pattern का breakout, ये पैटर्न जो होते हैं वो काफ़ी अच्छा काम करते हैं। तो हमेशा इस स्टॉक पर नज़र बना के रखें जो काफ़ी क्लोज ट्रेड कर रहा है अपने ऑल टाइम हाई के पास, because अगर उसको एक नया ऑल टाइम हाई बनाना है तो उसे प्रीवियस ऑल टाइम हाई को ब्रेक करना होगा। हाय एवरीवन, इस वीडियो में हम लोग कुछ ऐसे स्टॉक के बारे में डिस्कस करने जा रहे हैं जहां पर हमें आज के दिन एक काफ़ी अच्छा breakout देखने को मिला है और अगर ये स्टॉक breakout के डायरेक्शन पर मूवमेंट को कंटिन्यू करता है तो हमें आने वाले समय में एक अच्छा रिटर्न देखने को मिल सकता है। बात करते हैं स्टॉक की। पहला स्टॉक है हमारे पास PFIZER का और ये रहा इसका चार्ट। तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पर रीजन को फाइंड आउट करते हैं कि हमने इस स्टॉक को क्यों सेलेक्ट किया है, क्या हमारा एंट्री प्राइस होगा, क्या स्टॉप लॉस होगा और क्या हमारे पॉसिबल टारगेट हो सकते हैं। आप यहाँ पर देख सकते हैं जो यहाँ पर हम लोग टाइम फ्रेम यूज कर रहे हैं वो है डेली का। रिसेंटली हमने इसको डिस्कस किया था अराउंड 5250 के आसपास and right now it is trading around 6450 के आसपास। तो काफ़ी बेहतरीन आपको रिटर्न्स देखने को मिला होगा। बट कोई बात नहीं, अगर आपने लास्ट टाइम अगर मिस कर दिया था तो हो सकता है कि आपको इस पर एक अच्छा रिटर्न देखने को मिल जाए। बट सबसे पहले रीजन और एक सिंपल सा हॉरिजॉन्टल लाइन, चीज़ों को बिल्कुल ही आसान रखेंगे जिसे समझने में कोई भी दिक्कत ना हो। तो आप यहाँ पर नोटिस कर सकते हैं कि जो 6186 का जो लेवल है ये लास्ट टाइम हमें सितंबर 21 में देखने को मिला था एंड ऑलमोस्ट 3 इयर्स के बाद हमें सेम लेवल का एक breakout होते हुए दिख रहा है। तो इसे हम लोग कहते हैं मल्टी ईयर का breakout. अगर कोई भी breakout अगर एक साल के अगर बाद होता है तो उसे हम लोग कहते हैं मल्टी ईयर का breakout. आप एक यहाँ पर पैटर्न भी ड्रॉ कर सकते हैं। जैसा कि मैंने आपको प्रीवियस वीडियो में भी बताया कि अगर आप एक स्टॉक चार्ट ले रहे हैं तो वहां पर आप मल्टीपल पैटर्न ड्रॉ कर सकते हैं and there is nothing wrong in that. तो एक सिंपल यहाँ पर राउंड बॉटम पैटर्न एंड आज के दिन हमें इसका एक breakout होते हुए दिख रहा है। तो सेकंड रीजन इस स्टॉक को जो सेलेक्ट करने का है वो है राउंड बॉटम पैटर्न का breakout. चार्ट को लेफ्ट हैंड साइड में स्क्रॉल करेंगे और ये फाइंड आउट करने की कोशिश करेंगे कंपनी कब लिस्ट हुई थी और इसका ऑल टाइम हाई क्या था। तो आप यहाँ पर नोटिस कर सकते हैं जो कंपनी लिस्ट हुई है समवेयर इन दिसंबर 1994 एंड इसका जो ऑल टाइम हाई था वो था समवेयर अराउंड 6185 के आसपास एंड आज के दिन हमें इसका भी एक breakout होते हुए दिख रहा है। तो थर्ड रीजन इस स्टॉक को जो सेलेक्ट करने का है वो है ऑल टाइम हाई का breakout. जैसा कि मैंने आपको हमेशा बताया कि अगर आप ट्रेडिंग कर रहे हो या इन्वेस्टिंग कर रहे हो, आपके स्टॉक सिलेक्शन का जो रीजन होना चाहिए वो पूरी तरह से क्लियर होना चाहिए, तभी आप लॉन्ग रन में एक अच्छा पैसा बना सकते हैं। बात करते हैं लेवल्स की।
तो अगर ये स्टॉक 6475 के अगर ऊपर जाता है तो हमें एक अच्छी बाइंग देखने को मिल सकती है। अगर बात करेंगे स्टॉप लॉस की तो स्टॉप लॉस होगा प्रीवियस स्विंग लो जो कह रहा है five nine two five rupees on closing basis. अगर बात करेंगे टारगेट की तो जैसा कि अभी हमने डिस्कस किया कि ये जो स्टॉक है अपने ऑल टाइम हाई पर ट्रेड कर रहा है, और जब भी अगर कोई स्टॉक अपने ऑल टाइम हाई पर ट्रेड करता है तो उसके पास अप साइड में कोई भी रेजिस्टेंस नहीं होता है। सिंपल सा लॉजिक है, because this stock does not have any previous swing high. तो ऐसे केसेस में क्या होता है कि प्राइस कितना भी ऊपर जा सकता है। तो यहाँ पर हम लोग क्या करते हैं, हर एक फाइव टू टेन परसेंट के मुंह पर पार्शियल प्रॉफिट बुक करते हैं। फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए मेरे पास PFIZER के हंड्रेड शेयर्स हैं, स्टॉक जो है टेन परसेंट का मूव देता है, तो ये पूरी तरह से मेरे ऊपर डिपेंड करता है कि यहाँ पर मैं फाइव क्वांटिटी बुक करूँ या टेन क्वांटिटी बुक करूँ, और इस पर भी डिपेंड करेगा कि यहाँ पर मैंने अपने कैपिटल का कितना परसेंट डिप्लॉय किया है। अब आइए देखते हैं नेक्स्ट स्टॉक, और ये है INDOBORAX का, और ये रहा इसका चार्ट। अगेन सबसे पहले रीजन को फाइंड आउट करेंगे और एक सिंपल सा सप्लाई जोन, और you can also say that resistance. और अभी सिर्फ और सिर्फ आपको इस जोन पर फोकस करना है कि प्राइस किस तरह से बिहेव करता था जब भी प्राइसेस के पास आता था। ब्रेकडाउन डाउन साइड में काफ़ी बेहतरीन मूव, प्राइसेस के पास जाता है, डाउन साइड में अगेन एक अच्छा मूव, अगेन प्राइसेस को टच करता है, डाउन साइड में काफ़ी अच्छा मूव, प्राइसेस को टच करता है, डाउन साइड में काफ़ी अच्छा move, around three to four days का कंसोलिडेशन, एंड आज के दिन हमें इसका एक breakout होते हुए दिख रहा है। तो इस स्टॉक को जो सेलेक्ट करने का जो रीजन है वो है रेजिस्टेंस का breakout. अगर आप बात करेंगे पैटर्न की तो आप एक यहाँ पर पैटर्न भी ड्रॉ कर सकते हैं, and it is known as cup and handle pattern का breakout. तो इस स्टॉक को जो सेलेक्ट करने का जो सेकंड रीजन है वो है कप एंड हैंडल पैटर्न का breakout. आप यहाँ पर ये भी नोटिस करेंगे कि जो आज का जो वॉल्यूम है वो प्रीवियस डे के कंपैरिजन में ज़्यादा है। That means कि इस breakout को वॉल्यूम भी सपोर्ट कर रहा है। तो एक कंसेप्ट आप हमेशा ध्यान में रखना जब भी आप वॉल्यूम और प्राइस को कंबाइन कर रहे हैं तो, कि अगर प्राइस बढ़ रहा है विथ इंक्रीमेंट इन वॉल्यूम तो ये जो साइन होता है ये होता है बुलिशनेस का, और ऐसे केसेस में प्राइस के ऊपर जाने की जो प्रोबेबिलिटी होती है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाती है। अगर आप ऑप्शन में ट्रेड करते हैं तो सेम कंसेप्ट आप वहाँ पर भी यूज कर सकते हैं। That means कि अगर किसी स्टॉक का प्राइस बढ़ रहा है विथ इंक्रीमेंट इन वॉल्यूम तो आप वैसे स्टॉक में कॉल ऑप्शन की तरफ ध्यान दे सकते हैं। और अगर मान लीजिए प्राइस जो है वो गिर रहा है और जो वॉल्यूम है वो बढ़ रहा है तो ऐसे केसेस में आप पुट ऑप्शन की तरफ ध्यान दे सकते हैं। So this is all about the option. बात करते हैं लेवल्स की। तो अगर ये स्टॉक 220 के अगर ऊपर निकलता है तो हमें अच्छी बाइंग देखने को मिल सकती है। अगर बात करेंगे स्टॉप लॉस की तो स्टॉप लॉस होगा प्रीवियस स्विंग लो जो कह रहा है two hundred two rupees on closing basis. हमारा फर्स्ट टारगेट है 237 का, एंड इसके बाद ये जो स्टॉक है अपने ऑल टाइम हाई की तरफ चला जाएगा। That means the stock is trading near its all time high. तो हमेशा इस स्टॉक पर नज़र बना के रखें जो काफ़ी क्लोज ट्रेड कर रहा है अपने ऑल टाइम हाई के पास, because अगर उसको एक नया ऑल टाइम हाई बनाना है तो उसे प्रीवियस ऑल टाइम हाई को ब्रेक करना होगा। बात करते हैं नेक्स्ट स्टॉक की, और ये है MUNJALAU का।
और ये रहा इसका चार्ट। रिसेंटली डिस्कस किया था अराउंड सेवेंटी वन रुपीज़ के आसपास and right now it is trading around one twenty four. तो काफ़ी बेहतरीन आपको रिटर्न्स देखने को मिला होगा। बात करते हैं कि आज हमने इसको क्यों सेलेक्ट किया है। एंड अगेन एक सिंपल सा हॉरिजॉन्टल लाइन, चीज़ों को बिल्कुल ही आसान रखेंगे, कोई भी कॉम्प्लेक्स चीज़ों का हम लोग यूज नहीं करते हैं। तो एक यहाँ पर सिंपल सा cup and handle pattern and आज के दिन हमें इसका एक breakout होते हुए दिख रहा है। तो इस स्टॉक को जो सेलेक्ट करने का जो पहला रीजन है वो है कप एंड हैंडल पैटर्न का breakout. आप यहाँ पर ये भी नोटिस कर सकते हैं कि जो आज का जो वॉल्यूम है वो प्रीवियस डेज के कंपैरिजन में सबसे ज़्यादा है। That means कि इस breakout को वॉल्यूम भी सपोर्ट कर रहा है। अगर आप यहाँ पर चार्ट को ध्यान से देखेंगे तो 2024 में जो सबसे ज़्यादा जो हमें वॉल्यूम देखने को मिल रहा है वो देखने को मिल रहा है आज के दिन। तो हमेशा ऐसे दिन पर ध्यान दें जहां पर आपको वॉल्यूम में काफ़ी मैसिव चेंज देखने को मिल रहा है with a particular pattern breakout. Chart को लेफ्ट हैंड साइड में स्क्रॉल करेंगे और ये फाइंड आउट करने की कोशिश करेंगे कंपनी कब लिस्ट हुई थी और इसका ऑल टाइम हाई क्या था। तो आप यहाँ पर नोटिस कर सकते हैं जो कंपनी लिस्ट हुई है समवेयर इन जुलाई 2006 एंड इसका जो ऑल टाइम हाई था वो था समवेयर अराउंड 115 के आसपास एंड आज के दिन हमें इसका एक breakout होते हुए दिख रहा है। तो सेकंड रीजन इस स्टॉक को जो सेलेक्ट करने का है वो है ऑल टाइम हाई का breakout. बात करते हैं लेवल्स की। तो अगर ये स्टॉक 130 के अगर ऊपर जाता है तो हमें अच्छी बाइंग देखने को मिल सकती है। अगर बात करेंगे स्टॉप लॉस की तो स्टॉप लॉस होगा प्रीवियस स्विंग लो जो क्या रहा है one hundred seven rupees on closing basis. जैसा कि अभी हमने PFIZER के केस में डिस्कस किया था कि अगर कोई भी स्टॉक अपने ऑल टाइम हाई पर ट्रेड कर रहा है तो उसके पास अप साइड में कोई भी रेजिस्टेंस नहीं होता है और स्टॉक कितना भी ऊपर जा सकता है। तो ऐसे केसेस में हम लोग क्या करते हैं, हर एक फाइव टू टेन परसेंट के मुंह पर पार्शियल प्रॉफिट बुक करते हैं। अब आइए देखते हैं नेक्स्ट स्टॉक और ये है जियो फाइनेंस का और ये रहा इसका चार्ट। तो सबसे पहले रीजन को फाइंड आउट करेंगे। लास्ट टाइम हमने इसको डिस्कस किया था समवेयर अराउंड 250 के आसपास और इसने हाई लगाया था अराउंड 395 का। तो काफ़ी बेहतरीन आपको रिटर्न्स देखने को मिले होंगे। बात करते हैं कि आज हमने इसको क्यों सेलेक्ट किया है। एक सिंपल सा डिमांड जोन और you can say that resistance, और अभी सिर्फ और सिर्फ आपको इस जोन पर फोकस करना है। आप यहाँ पर देख सकते हैं प्राइसेस को ब्रेक करता है, रीटेस्ट अप साइड में काफ़ी बेहतरीन मूव, प्राइस अगेन इसको रीटेस्ट करता है। ये कौन सा दिन है, इलेक्शन के रिजल्ट वाला दिन। प्राइस इसके पास आता है और ये यहीं से रिवर्सल, अगेन प्राइसेस को टच करता है, अप साइड में एक मूव, अगेन प्राइसेस को टच करता है एंड आज के दिन हमें एक यहाँ से एक रिवर्सल देखने को मिल रहा है। तो पहला रीजन इस स्टॉक को जो सेलेक्ट करने का है वो है रिवर्सल फ्रॉम द सपोर्ट.
अब एक हम लोग यहाँ पर सिंपल सा ट्रेंड लाइन को ड्रॉ कर देंगे। अगर आपको ट्रेंड लाइन ड्रॉ करना नहीं आता है तो मैंने इस पर ऑलरेडी एक वीडियो बना रखा है, आपको जब भी टाइम मिले आप उसे जाके देख सकते हैं। तो आप यहाँ पर नोटिस करेंगे कि इस स्टॉक ने एक kind of descending triangle pattern बना रखा था एंड आज के दिन हमें इसका एक breakout होते हुए दिख रहा है। तो इस स्टॉक को जो सेलेक्ट करने का जो सेकंड रीजन है वो है डिसेंडिंग ट्रायंगल पैटर्न का breakout. और जैसा कि मैंने आपको हमेशा बताया कि जब स्टॉक का प्राइस नीचे गिर रहा हो तो वैसे केसेस में डिसेंडिंग ट्रायंगल पैटर्न का breakout, inverted head and shoulder pattern का breakout, ये पैटर्न जो होते हैं वो काफ़ी अच्छा काम करते हैं। तो जब भी कोई भी स्टॉक ऐसे पैटर्न का breakout दे रहा है तो वैसे स्टॉक को आप वॉच लिस्ट में रख सकते हैं, हो सकता है कि आपको उसमें एक बड़ा रिटर्न देखने को मिल जाए। और आप यहाँ पर ये भी नोटिस कर सकते हैं कि जो आज का जो वॉल्यूम है वो प्रीवियस डेज के कंपैरिजन में ज़्यादा है। That means कि इस breakout को वॉल्यूम भी सपोर्ट कर रहा है। और in different word you can also say that कि इस रिवर्सल को भी वॉल्यूम सपोर्ट कर रहा है। बस बोलने के अलग अलग तरीके हैं, कंसेप्ट एक ही है कि प्राइस जो रिवर्सल दिखा रहा है। तो अगर ये स्टॉक 355 के अगर ऊपर जाता है तो हमें अच्छी बाइंग देखने को मिल सकती है। अगर बात करेंगे स्टॉप लॉस की तो स्टॉप लॉस होगा 320 rupees on closing basis. First target है 370 का, सेकेंड टारगेट है 385 का एंड थर्ड टारगेट है हमारे पास 395 का, जो कि है इसका ऑल टाइम का हाई। अब आइए डिस्कस करते हैं आज का लास्ट स्टॉक और ये है कल्याण ज्वेलर्स का और ये रहा इसका चार्ट। अब आप इसको ध्यान से देखिए कि हमने इसको कई बार डिस्कस किया है। जैसा कि आप यहाँ पर देखेंगे अराउंड 140 के आसपास, फिर अराउंड 200, 325 एंड रिसेंटली डिस्कस किया था अराउंड 430 के आसपास और अभी जो ये ट्रेड कर रहा है अराउंड 650 के आसपास। तो आप यहाँ पर नोटिस कर सकते हैं फ्रॉम 140 टू 650 ऑलमोस्ट आपको 4 टाइम से ज़्यादा का रिटर्न आपको यहाँ पर देखने को मिला होगा। तो हमेशा इनिशियल breakout फाइंड आउट करने की कोशिश करिए, because वहाँ से जो रिटर्न्स होंगे ना वो काफ़ी ज़्यादा एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी होंगे। बात करते हैं कि आज हमने इसको क्यों सेलेक्ट किया है। एक सिंपल सा पोल एंड फ्लैग पैटर्न, चीज़ों को बिल्कुल ही आसान रखेंगे जिसे समझने में कोई भी दिक्कत ना हो। तो आप यहाँ पर नोटिस कर सकते हैं कि इस स्टॉक ने एक kind of pole and flag pattern बना रखा था एंड आज के दिन हमें इसका एक breakout होते हुए दिख रहा है। तो पहला रीजन इस स्टॉक को जो सेलेक्ट करने का है वो है पोल एंड फ्लैग पैटर्न का breakout. चार्ट को लेफ्ट हैंड साइड में स्क्रॉल करेंगे और ये फाइंड आउट करने की कोशिश करेंगे कंपनी कब लिस्ट हुई थी और इसका ऑल टाइम हाई क्या था। तो आप यहाँ पर नोटिस कर सकते हैं जो कंपनी लिस्ट हुई है समवेयर इन मार्च 2021 एंड इसका जो ऑल टाइम हाई था, था समवेयर अराउंड 625 के आसपास एंड आज के दिन हमें इसका भी एक breakout होते हुए दिख रहा है। तो सेकंड रीजन से स्टॉक को जो सिलेक्ट करने का है वो है ऑल टाइम हाई का breakout.
बात करते हैं लेवल्स की। तो अगर ये स्टॉक 650 के अगर ऊपर जाता है तो हमें अच्छी बाइंग देखने को मिल सकती है। अगर बात करेंगे स्टॉप लॉस की तो स्टॉप लॉस होगा प्रीवियस स्विंग लो जो क्या रहा है six hundred five rupees on closing basis. और जैसा कि अभी हमने PFIZER के केस में डिस्कस किया था कि अगर कोई भी स्टॉक अपने ऑल टाइम हाई पर ट्रेड करता है तो उसके पास अप साइड में कोई भी रेजिस्टेंस नहीं होता है और स्टॉक कितना भी ऊपर जा सकता है। तो ऐसे केसेस में हम लोग क्या करते हैं, हर एक फाइव टू टेन परसेंट के मुँह पर पार्शियल प्रॉफिट बुक करते हैं। तो आई होप कि आपको इस वीडियो से कुछ सीखने को मिला होगा। Thanks for watching.